स्वागत है आपका Green Leaves चैनल में। आजकल बहुत अच्छे अच्छे प्लांटर प्लांट के साथ मिल जाते हैं, जिसमें एक प्लांट है JADE PLANT. इसे अक्सर लोग अपने ड्राइंग रूम में या फिर अपने डेस्क पे रखते हैं। इसे लकी प्लांट भी कहा जाता है। तो क्या ये वाकई में एक इंडोर प्लांट है? जानते हैं चलिए इस वीडियो में। ये है JADE PLANT. ये सेकुलेंट वैरायटी का एक प्लांट है। तो जैसा हम बात कर रहे हैं कि ये इंडोर प्लांट है या OUTDOOR PLANT है, तो हम इसे इंडोर रख सकते हैं, लेकिन कंडीशन ये होती है कि इसे थोड़ी धूप लगनी चाहिए। अगर आपने इसको बिल्कुल एक ऐसी जगह पे रख दिया है जहाँ पर बिल्कुल भी सनलाइट नहीं आ रही है और ना तो इनडायरेक्ट आ रही है ना डायरेक्ट आ रही है, तो फिर धीरे-धीरे इसकी पत्तियाँ श्रिंक होंगी और झड़ जाएंगी। तो इसको सनलाइट थोड़े-थोड़े दिनों में चाहिए होती है। अगर सनलाइट नहीं मिलेगी तो इसकी ग्रोथ भी रुक जाएगी और ये अपनी ब्यूटी जो है बिल्कुल खो देगा। तो अगर ये हम चाहते हैं कि ये प्लांट जो है उतना ही खूबसूरत लगे जितना कि हम इसको जब लेकर आए थे वैसा ही लगे, तो इसके लिए ज़रूरी है कि हम इसे कुछ समय के लिए बाहर रखें। आप देख रहे हैं कि बाहर रखने से ये प्लांट किस तरह से ग्रो करता है। ये बहुत ज़्यादा अच्छे से ग्रो करता है, बहुत ही एक हेल्दी प्लांट बनता है। मैंने इसे हैंगिंग बास्केट में लगा रखा है बाहर। तो अगर हम इसे ऐसी जगह चूज़ करें अपने ड्राइंग रूम में जहाँ पर सनलाइट आती हो, या अगर हम ऐसा नहीं कर सकते तो कुछ समय के लिए हम इसको मतलब तीन चार दिन में एक बार हम इसको जो है बाहर रख दें, जैसे कि इसको जो सन की रिक्वायरमेंट है वो पूरी हो जाए। इस तरह आप अपने JADE PLANT को इंडोर रख कर भी एक हेल्दी प्लांट बना सकते हैं। उम्मीद है आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए। ऐसे ही इन्फॉर्मेशन लेकर मैं आती रहूँगी इस चैनल पर। Thanks for watching.